Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर करूँगी बेसन से बना हुआ बहुत बढ़िया सा हेल्दी और टेस्टी और बहुत ही सुंदर देखने वाली ढोकला का रेसिपी। नॉर्मली हम लोग ढोकला बनाते हैं, लेकिन इससे भी बेहतर ये ढोकला बनेगा। देखने में जितना ही सुंदर है उतना ही सॉफ्ट भी बनेगा। बच्चे बड़े सबके बहुत पसंद आएगा और बनाना बहुत ईजी है। बच्चे के टिफ़िन के लिए ऐसा फिर बहुत ही जल्दी कुछ नाश्ता बनाना चाहते हैं तो ये वाला ढोकला का रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। चलिए फिर बढ़िया सा सॉफ्ट और स्पंजी ढोकला बनाना शुरू करते हैं। तो ये ढोकला बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में डाल देते हैं हंड्रेड ग्राम जैसा बेसन। बेसन को ज़रूर छान के लेना है। बढ़िया सा छानेंगे तो इसका जो बैटर बनेगा बहुत ही परफेक्ट और स्मूथ बनेगा। तो हंड्रेड ग्राम बेसन को मैंने छान लिया। एक ही साथ में मैं डालूंगी फिफ्टी ग्राम जैसा रवा, मतलब हंड्रेड ग्राम बेसन और फिफ्टी ग्राम रवा। एक ही साथ में डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक और कलर के लिए डालूंगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर। पहले अभी सूखा इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद डालेंगे दही। लेकिन जरूर ध्यान रखना अच्छी तरह से बैटर बनाना बहुत ज़रूरी है, तो इसीलिए सूखा इंग्रेडिएंट्स को पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। आप डालूंगी दही, आधा कप जैसा दही डाल दिया। दही थोड़ा सा खट्टा होना चाहिए तभी परफेक्ट इसका टेस्ट आएगा। एक ही साथ में मैंने आधा कप जैसा डाल दिया पानी। एक साथ में पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे, ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे। तो देखिए थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, मैंने और थोड़ा सा पानी डाल दिया। और बैटर का कंसिस्टेंसी भी दिखाती हूँ। अच्छी तरह से फेंटना बहुत ज़रूरी है। अच्छी तरह से फेंट लिया। आप देखिए बैटर का कंसिस्टेंसी इस तरीके का होना है। सूजी डाला हुआ है तो इसीलिए ये बाद में थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। अभी इस बैटर को कम से कम दस मिनट तक ढक के रख देती हूँ। तब तक देखिए मैंने इस नाश्ता बनाने के लिए यानी ढोकला बनाने के लिए नॉर्मली खाने वाला थाली यूज़ कर रही हूँ। थाली में थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर लिया। अब देखिए इधर ये जो बैटर है ये दस मिनट के बाद थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाता है। अब मैंने इसके साथ थोड़ा सा मिला रही हूँ ऑयल, मतलब एक से डेढ़ चम्मच जैसा ऑयल, और डालूंगी थोड़ा सा शुगर यानी थोड़ा सा चीनी। इसमें क्या होगा, बहुत बढ़िया सा इसका खट्टा मीठा बैलेंस रहेगा। थोड़ा सा ऑयल ज़रूर डालना, इसमें क्या होगा ये जो ढोकला बनेगा बढ़िया सा सॉफ्ट बनेगा। तो अच्छी तरह से ये ऑयल और चीनी को मिक्स कर लिया। तो चलिए ये परफेक्ट बैटर बन गया। अब मैंने इस बैटर को क्या करूँगी, दो बाउल में थोड़ा थोड़ा करके यानी दो चम्मच करके मैंने निकाल लेती हूँ। तो देखिए दो बाउल में डाल लिया और थोड़ा सा मैंने इस बैटर को अलग करके भी रख दिया, यानी जो बैटर मैंने बनाया था वो तीन डिवाइड में भाग कर लिया। आप थोड़ा सा इसमें डाल देती हूँ नॉर्मल वाला जो बैटर है इसमें डाल दिया थोड़ा सा इनो, थोड़ा सा पानी डाल के मैंने अच्छी तरह से फेंट लेती हूँ। लेकिन एक साथ में पूरा बैटर में यानी तीनों बैटर में इनो नहीं डालना है। तो पहले मैंने इस बैटर में इनो डाल के अच्छी तरह से फेंट लिया। अब डालेंगे इस थाली के ऊपर।
पूरा डाल दिया, थोड़ा सा अच्छी तरह से इसको टैप कर लेती हूँ, पूरा थाली के ऊपर फैला देते हैं। इधर देखिए मैंने पानी पहले उबालने के लिए रख दिया था। पानी अच्छी तरह से जब उबाल आएगा, यानी अच्छी तरह से जब पानी में बॉयल आएगा, तब इस ढोकला को रखना है। ऐसा फिर अच्छी तरह से फूलेगा नहीं। तो अच्छी तरह से पानी उबालने के बाद मैंने थाली को रख दिया। अब गैस का हीट पूरा हाई रख के कम से कम चार से पाँच मिनट तक इस वाला ढोकला को पकाना है। यानी पहले वाला जो बैटर है, इसको पाँच मिनट तक पकाना है। तब तक दूसरा वाला जो बैटर है, यानी दो बाउल में जो मैंने निकाल के रखी थी, इसमें थोड़ा सा मैंने डालूँगी टोमेटो केचप। आप चाहे तो कोई भी रेड सॉस या फिर दूसरा कोई चटनी वगैरह भी डाल सकते। थोड़ा सा मैंने डाल दिया कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर, इसमें कलर बढ़िया सा आएगा। थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ तीखी वाला मिर्ची पाउडर। टोमेटो सॉस डालने से क्या होगा, इसका टेस्ट भी बढ़िया सा आएगा और थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर से इसमें कलर भी बढ़िया सा आएगा। इसके साथ मैंने डाल देती हूँ थोड़ा सा इनो, अच्छी तरह से फेंट लेती हूँ थोड़ा सा पानी डाल के। बैटर का कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना है। तो देखिए ये वाला बैटर भी रेडी हो गया। दूसरा तरफ मैंने जो ढोकला पकाने के लिए रखी थी वो भी देखिए पहले वाला जो बैटर है अच्छी तरह से सेट हो गया। अब मैंने ये टमाटर वाला जो बैटर है इसमें डाल देती हूँ, यानी टमाटर केचप वाला जो खट्टा मीठा चटपटा बैटर है वो भी डाल देती हूँ। अच्छी तरह से फैला देती हूँ इसके ऊपर। स्पेचुला की हेल्प से थोड़ा सा पतला कर लेना है। अभी इसको भी ढक के कम से कम तीन से चार मिनट तक पकाना है। अभी जो बचा हुआ बैटर है इसमें भी थोड़ा सा मैंने इनो डाल दिया, अच्छी तरह से फेंट लेती हूँ। तीनों बैटर में थोड़ा थोड़ा करके इनो डालना है, तभी तो डालना है जब बैटर को पकाना है। तो देखिए अच्छी तरह से इसको भी डाल दिया। अब दूसरा तरफ मैंने जो ढोकला पकाने के लिए रखी थी उसको भी चेक कर लेती है। वो भी देखिए तीन से चार मिनट के बाद ये वाला जो लेयर है वो भी बढ़िया सा परफेक्ट पक गया। अब मैंने तीसरा लेयर डाल देती हूँ, इसको भी अच्छी तरह से फैला देती है। ये जो ढोकला है मतलब तीन लेयर वाला जो ढोकला है दस से पंद्रह मिनट में बढ़िया सा पक जाएगी। इसको भी ढक के कम से कम तीन से चार मिनट तक पकाना है और अच्छी तरह से तभी पकेगा जब गैस का हीट पूरा हाई रख के इसको पकाएंगे। तो देखिए बढ़िया सा परफेक्ट इसका लेयर भी पक गया। मैंने थोड़ा सा चेक कर लेती हूँ एक नाइफ की हेल्प से। तो देखिए बहुत ही सॉफ्ट और परफेक्ट, थोड़ा सा भी कच्चा नहीं है, बढ़िया सा ढोकला बन गए। ठंडा होने के बाद इसको काटेंगे तो देखिए आप कोई भी शेप में इसको काट सकते हैं, ऊपर थोड़ा सा तड़का भी लगा सकते हैं। तो मैंने किस तरीके का शेप में काटूंगी वो भी चलिए दिखाते हैं। तो थोड़ा सा ठंडा होने के बाद देखिए मैंने ये जो कुकीज़ कटा रहता है इस तरीके का शेप का इसमें मैंने काट रही हूँ। आप चाहे तो कोई भी कटोरी की हेल्प से ऐसा फिर कोई भी शेप में काट सकते हैं। तो बढ़िया सा ढोकला पक गया। तो देखिए मैंने इसको निकाल लेती हूँ, इसी तरीके से पूरा काट लेते हैं।
आप चाहे तो कोई भी ग्लास की हेल्प से भी नॉर्मल गोल वाला शेप में भी काट सकते हैं। इसमें क्या होगा, बढ़िया सा देखने में लगेगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने काट लेती हूँ। एक साथ में पूरा काट लेते हूँ, उसके बाद मैंने निकाल के दिखाती हूँ। इसको भी निकाल लेते हैं। बहुत बढ़िया सा परफेक्ट सॉफ्ट और स्पंजी ये वाला ढोकला बन गई। इसका जो लेयर है वो भी परफेक्ट है। तो देखिए मैंने इस तरीके से काट लिया। अब निकाल के चलिए दिखाते हैं। अंदर का टेक्सचर भी बढ़िया सा परफेक्ट और देखने में साज मनी बहुत ही बढ़िया सा लगेगा। तो देखिए अंदर तक अच्छी तरह से पक गया और कितना सॉफ्ट बनी है। लेयर भी परफेक्ट है और बहुत बढ़िया सा खाने में टेस्ट लगेगा। बच्चे बहुत पसंद करेंगे क्योंकि इसके साथ टोमेटो केचप वाला जो फ्लेवर है वो भी बढ़िया सा लगेगा। तो इस तरीके से मैंने निकाल लेती हूँ। आप चाहे तो इसको ऐसा ही कोई भी चटनी के साथ खा सकते, ऐसा पर इसको थोड़ा सा सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें थोड़ा सा तड़का लगाऊँगी। तड़का लगाने के लिए तड़का पानी में थोड़ा सा ऑयल डाल दिया, डाल देंगे थोड़ा सा सरसों के दाने, थोड़ा सा जीरा, अब डालूँगी थोड़ा सा ग्रीन चिली। आप चाहे तो करी पत्ता पकड़ी भी डाल सकते, अच्छी तरह से तड़का को होने देते, उसके बाद इसके ऊपर डाल देंगे। तो तड़का अच्छी तरह से पक गया। आप चाहे तो इस वाला नाश्ता को बढ़िया सा कोकोनट का चटनी, ऐसा पे धनिया का चटनी के साथ भी खा सकते हैं। चलिए ऊपर से तड़का दे देते हैं। आप तड़का में थोड़ा सा सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं, सफ़ेद तिल में भी बहुत बढ़िया से इसका टेस्ट आएगा। ऊपर से थोड़ा सा बारीक काटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। आप चाहे तो इसके साथ थोड़ा सा फ्रेश कोकोनट भी डाल सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया सा मस्त देखने में लग रहा है और खाने में टेस्टी और देखने सुंदर। ये वाला नाश्ता बहुत आसानी से घर में बना सकते हैं, बच्चे के टिफिन के लिए भी दे सकते हैं। तो देखिए मैंने उठा के भी दिखाती हूँ दोनों तरफ कितना बढ़िया सा परफेक्ट इसका लेयर भी दिख रहा है और देख के तो अंदाजा लग ही गया कितना सॉफ्ट बनी है। आप चलिए तोड़ के भी दिखाती है। तो देखिए कितना सॉफ्ट है। सो फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।